दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि instagram में अगर आपके भी बिजनेस अकाउंट को जब private करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है business account can not be private, ठीक है ना। अगर आपको ऐसा हुआ लिखा आ रहा है तो हम इस problem को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने प्रोफाइल पे आ जाइएगा और प्रोफाइल पे आने के बाद यहाँ पर ट्रिपल लाइन पे जाइएगा और उसके बाद यहाँ पर सेटिंग एंड प्राइवेसी पे जाइएगा और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको अकाउंट प्राइवेसी का जो ऑप्शन है उसको ऑप्शन मिल जाता है। हम इस पर क्लिक करेंगे और इसको हम private करने की कोशिश करेंगे, यानी private वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ऑप्शन देखने को मिलता है, business account can not be private, ठीक है। अब हम इस problem को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यानी इसका क्या मतलब है। देखिए दोस्तों, ये कह रहा है कि अगर आपका बिजनेस अकाउंट है, ठीक है, तो आप उसको private नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है if you want to make your account private, तो सबसे पहले आपको first switch to back to personal account, ठीक है ना। अगर आप अपने business account को private करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने अकाउंट को बिजनेस पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट करिए। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करना होगा, इससे कुछ नुकसान भी नहीं होने वाले आपके अकाउंट से, ठीक है ना। अगर आप अपने अकाउंट को पर्सनल कर देते हैं तो उससे कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। अगर बाद में फिर चाहते हैं कि आप उसको बिजनेस अकाउंट में कन्वर्ट करें तो आप फिर उससे बिजनेस अकाउंट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन private अकाउंट को हटाने के बाद, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है, हमें यहाँ से बैक होना है। यहाँ एक ऑप्शन देता है आपको बिजनेस टूल एंड कंट्रोल, ठीक है ना, इस पर क्लिक करिएगा। सबसे नीचे जाइएगा, यहाँ एक ऑप्शन देता है स्विच अकाउंट टाइप, इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर स्विच टू पर्सनल अकाउंट पे क्लिक करना है और यहाँ पर स्विच टू पर्सनल अकाउंट पे क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर प्रोसेसिंग चालू हो गया है, जैसे ये कंप्लीट होगा तो यहाँ से हमारा जो अकाउंट है वो पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अभी देखिए आपके सामने सब कुछ होता हुआ आ रहा है। अभी हमारा जो अकाउंट है वो पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट हो चुका है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर सिंपली नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर मिलता है ऑप्शन अकाउंट प्राइवेसी का, हम इस पर क्लिक करेंगे और अब हम जाके यहाँ पर सिंपली इस एक ऑन इस ऑप्शन को ऑन कर देंगे। देखिए अगर आप अपने इस अकाउंट को अपने private अकाउंट को अपने अकाउंट को private करते हैं तो क्या क्या आप आपके साथ होने वाला है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ साफ साफ देखने मिल जाता है, when your account is private only the follower and uh, you prove can see uh, what your share uh, including your photo and video on hashtag and location page your follower net. यानी कहने का मतलब ये है कि जो भी आप रील्स पोस्ट करते हैं, जो भी आप फ़ोटो अपलोड करते हैं, ठीक है, जब तक आप अप्रूव नहीं करेंगे तब तक कोई देख नहीं सकता। यानी जो आपके फॉलोअर होंगे बस वही आपके पोस्ट को देख पाएंगे, ठीक है ना। सिंपल बात है। जब तक आप उनको अपना फॉलोअर नहीं बनाएंगे किसी को, तब तक वो आपके पोस्ट को, आपके फ़ोटो, आपके प्रोफाइल को, आपके रील्स को नहीं देख सकते हैं। सिंपली अब क्या करना है, हमको सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और स्विच टू private अकाउंट पे क्लिक कर देना है, ठीक है ना।
तो इस तरह से हमारा जो अकाउंट है वो प्राइवेट हो जाएगा हो जाएगा। एक बार मैं बताता हूँ, फिर से बताता हूँ कि आपका जो बिजनेस अकाउंट है वो प्राइवेट नहीं होता है। अगर आपको प्राइवेट करना है तो सबसे पहले अपने बिजनेस अकाउंट को पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट करिए, उसके बाद आकर आप प्राइवेट करिए, ठीक है ना। तो इस तरह करके आप बहुत ही आसानी से ये काम कर सकते हैं।